जो यहाँ पे एप्लीकेशन ओपन है, ये gate.io का एंड्रॉयड एप्लीकेशन उपलब्ध है। साथ के साथ इसे आप वेबसाइट पे भी एक्सेस कर सकते हैं gate.io पे। यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ एज ए फर्स्ट कि किस तरह से यहाँ पे आप USDT टोकन को अर्न कर सकते हैं। सबसे ऊपर में आपको मिलेगा ये आइकन आपको मिल जाता है। यहाँ पे आपको दिखता है गिव अवेज का ऑप्शन। गिव अवेज के ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं, यहाँ पे आपको नेक्स्ट पेज आपके पास सामने ओपन हो जाता है। ये पेज जैसे ही आपके सामने ओपन हुआ है, यहाँ पे बोनस कैंपेन चल रहा है, जहाँ पे आपको अटेंडेंस लगानी होती है 28 डेज तक कंटिन्यू। 28 डेज तक जैसे ही आप कंटिन्यूस यहाँ पे अटेंडेंस लगाते हैं तो यहाँ पे आपको मिलता है gate.io का पॉइंट रिवार्ड के तौर पे, और ये कंटिन्यूस आपको यहाँ पे अटेंडेंस देनी होती है। अगर आपके इस बीच में गैप होता है तो ये दोबारा से अटेंडेंस आपका स्टार्ट हो जाता है शुरू से, तो इसके बीच में गैप नहीं होना चाहिए। इसके बगल में आपको दिखता है टास्क एंड बोनसेस का, यहाँ पे आपके सामने ऑप्शंस दिख जाता है। इस ऑप्शन पर हम जैसे ही क्लिक करते हैं, यहाँ पे आपके सामने जैसे कि दिख रहा होगा वेरीफाई योर अकाउंट। आप अगर अपने अकाउंट को वेरीफाई करते हैं, आपकी Kyc कंप्लीट होती है, तो ही आप इस USDT टेस्ट के टोकन को जो थाउजेंड डॉलर वैल्यू के होंगे इसे क्लेम कर पाएंगे। दो दिन तक वो प्रोसेस आपको पेंडिंग शो करेगा और तीसरे दिन में यहाँ पे आपको क्लेम का प्रोसेस दिखने लगता है। इसके बाद हम यहाँ पे बगल में क्लिक करते हैं, एक्सपीरियंस टास्क पे क्लिक करेंगे और first time participate in HODL and earn का ऑप्शन आपको दिख जाता है। Do it now पे यहाँ पे हमें क्लिक करना है। Do it now पे क्लिक करते हैं और इस पेज पे हमें सबसे लास्ट में स्क्रॉल करके लेके जाना होता है। यहाँ पे आपके सामने ऑप्शंस दिखता है USDT टेस्ट का। इस पे जैसे हम क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के साथ ही हमारे सामने ये ओपन हो जाता है। जैसे मैंने सब्सक्राइब किया हुआ है और आपके सामने यहाँ पे जो ओपन होके आएगा ये सब्सक्राइब का ऑप्शन आएगा रेड कलर में। जैसे ही आपकी Kyc कंप्लीट होती है और इस पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपका पर डे का रिटर्न आना स्टार्ट हो जाता है, जो कि USDT टोकन आपका होगा, रियल टोकन होगा जिसे आप विड्रॉ कर पाएंगे। माय होल्डिंग्स पे जाके हम इसे चेक भी कर सकते हैं। माय होल्डिंग्स पे जाने के बाद हमारे सामने दो ऑप्शंस आते हैं, लुकअप एंड अर्न का और बगल में आ रहा है पीओएस नॉन टर्म इन्वेस्टमेंट का। यहाँ पे जैसे कि ये लॉकअप टर्म आपको दिया हुआ है सेवन डेज का और यहाँ पे पर डे फाइव परसेंट का रिटर्न्स यहाँ पे दिखाया जा रहा है। और अगर हम इसकी वैल्यू को जाके चेक करते हैं क्या हमें टोकन्स मिले हैं, तो यहाँ पे हमें क्लिक करना होगा वॉलेट पे। वॉलेट पे जैसे क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको दिख रहा होगा जीरो पॉइंट वन जीरो ये USD आपको दिख रहा है। साथ के साथ कुछ जो मेरे पास USD टोकन जो अर्न हुए थे उसको मैंने यूज़ किया था एज ए पार्टिसिपेट करने के लिए, वो भी मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ किस तरीके से। मार्केट्स में आप जाते हैं, यहाँ पे मोड पे आप क्लिक करेंगे, आपके सामने ऑप्शंस आ जाते हैं और यहाँ पे आता है वोटिंग की एक्टिविटीज़। वोटिंग एक्टिविटीज़ पे आप क्लिक करते हैं, आपके सामने कई सारे यहाँ पे टोकन्स जो कि लिस्ट होते रहते हैं जिसमें आप वोटिंग करते हैं। तो अभी भी जैसे यहाँ पे चल रहा है gate.io लिस्टिंग करने वाली है, वोट के लिए चल रहा है HOGE टोकन को, जो कि होगा एच ओ जी फाइनेंस का टोकन होगा, और इस टाइम पे ही आपको आके यहाँ पे वोट करना होता है। जैसे हम वोट पे यहाँ पे क्लिक करते हैं, काफ़ी सारे यहाँ पे एंड हो चुके हैं। यहाँ पे आपके सामने दिख रहा है कितने वोट्स यहाँ पे आए हुए हैं और यहाँ का पेड प्राइस आपको दिख रहा है zero point triple zero two seven eight U S D T का। तो यहाँ पे जैसे आप गिव it your vote पे क्लिक करेंगे, आपके सामने कंफर्म का ऑप्शन आएगा। इसमें USDT टोकन आपके सामने होने चाहिए और जब भी आपको ये मिलेंगे उसी वर्थ वैल्यू के जितने प्राइजेस पे ये लिस्ट होने वाला है और उस समय तक आपके अकाउंट में उतने USDT होने चाहिए, तो आप इसका एडवांटेज ले पाएंगे। इस तरह से यहाँ पे आके आप यहाँ पे वोटिंग भी कर सकते हैं और जो भी टोकन यहाँ पे लिस्ट होने वाले होते हैं वो चीज़ टोकन को भी यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे इसकी इनिशियल वैल्यू पे। तो यहाँ पे मैंने आपको दो चीज़ें दिखाई थी, किस तरीके से आप यहाँ पे USDT टेस्ट टोकन को फ्री में ले सकते हैं और उससे रियल USDT टोकन आपके वॉलेट में आपको क्रेडिट होते जाएंगे। अब हम आ चुके हैं यहाँ पे मेन पेज की तरफ। यहाँ पे आप ऊपर देख रहे होंगे काफ़ी सारे यहाँ पे टोकन जो कि आने वाले हैं। यहाँ पे gate.io पे USDT withdrawal आपको फ्री रखा गया है। नए नए टोकन्स की यहाँ पे लिस्टिंग होती रहती है और सभी की आपको टाइमिंग्स यहाँ पे दिख रही होगी। और ऐसे काफ़ी सारे टोकन्स हैं जो कि बाइनेंस पे आने से पहले gate.io पे आपको लिस्टिंग हो जाती है और यहाँ पे आप आके ईजीली इसे परचेज कर पाएंगे। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी और अगर वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच में शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।